जब भुरे नाथ की किन्ता नहीं किसी बात की नमस्कार दोस्तों आलमबाग प्रवर्डियू में फिर से हम आपका एक बार थे स्वागत करने के लिए उपस्तित हैं दोस्तों आज हम आपके लिए फिर से एक नया मकान लेकर आया है और यह में रोड से लगा हुआ मकान है दाहिने साइड में हमारे में रोड अभी हम दिखाते हैं आपको और यह इसका एलिवेशन है मकान का फ्रेंट पर हमने टाइल्स का प्रोड किया है देखिए अगल बागल इधर मकान बने हुए है गाड़ी खड़ी है और यह वो सामने ल्डिये के बिल्डिंग ही दिखे रही है और जो गाड़ियां मोटर साइकल आते जाते दिख रहे हैं वो में रोड है आपकी मुस्किल से 100 मीटर की दूरी है और 24 घंटे आप आ जा सकते हैं कृष्णा नगर से जो पारा वाली रोड है अंदर अंदर आती है केशरी खेडा रेलवे क्रासिंग होते हुए इधर हंस खेडा की रहे से हुंते हुए पारा चोकी जो निकलती है उस रोड से यह लगा हुआ मकान है और अगर आप जानते हों तो इस रोड पर बस तक चलती है नगर निकम की तो आपको कन्विंस की कोई भी असुगधा नहीं होगी आप जब चाहें तब आ जा सकते हैं तो यह है इस मकान का पोर्च और पार्किंग भी यह है और इसमें टाइस का प्रयोग किया गया है और पार्किंग आपको अच्छी खासी मिल जाती है इसमें आपकी कोई भी हैच्बेक गाड़ी आराम से पार्क हो जाएगी जैसे की स्विफ्ट आइटेंड और ब्रेजर तक की गाड़ी भी इसमें आराम से आ जाएगी यह आपका पहला रूम है ड्राइंग रूम सुन्दर पॉल्स सेलिंग दी गई है इसमें पिंक कलर का में प्रयोग पूरे मकान में किया गया है यहां पर आपको एक इंडियन वास्ट रूम मिल जाता है और इसमें एक वास्ट वेसिन भी दिखा गया है टाइल्स लगाए गए है छे फिट की हैड तक मार्वल फिनिस में बहुती सुन्दर दिख रहा है यह और अलमुनियम डूर लगा दिए गए हैं दोस्तों अंदर बढ़ते हैं यहां पर फिर से आपको पी ओपी की डियाइन मिल जाती है और यह आपका लिविंग एरिया है या लॉबी कह सकते हैं यहीं पर आपको किचन भी मिल जाता है किचन सिंपल ही रखा गया है दोस्तों एक बिंडो मिलती है जो कि आपका सिधा पार्किंग एरिया में खुलती है एक यह पीछे आपका बेड्रूम यहां पर अभी लाइट नहीं आई है इस मकान में यहां पर आपको सुन्दर फॉर सेलिंग मिल जाती है दोस्तों इस लोकिशन की दूरी अगर हर्दोई बाइपास से देखी जाएगी तो लगभग दो किलोमेटर के असपास होगी लेकिन सीधा रोड आई हुई है कोई आपको आने जाने में असुद्धा नहीं होगी और Krishnarnaagar Metro Station से देखी जाएगी तो लगभक चार किलोमीटर यह पड़ेगी की आप कभी भी आजा सकते हैं उसकोष सेग किलोमेटर के दूरी पर है यह आपका मुम्टी का एरिया है भविस्व में आपको जब उपर बनाना हो तोड़ना न पड़े इसलिए यहाँ पर सीट का प्रयोग कर दिया गया है बाकी छट ड़ला दी गई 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 और यह स्टील सपोर्ट के साथ आपका प्लास लगा हुआ है रेलिंग में सामने आपको हरा भरा बाक दिख रहा है एक रूम आपको यहाँ पर भी मिल जाता है चार बाक से इसकी दूरी लगभग 10 किलोमेटर के असपास होगी इस मकान की और आलम बाक बस टर्नमिनल से लगभग 6-7 किलोमेटर के असपास यह पड़ेगा एरपोर्ट यहाँ से लगभग 8 किलोमेटर के असपास होगा और स्कूल, कॉलेज और बाकी जो सुबदा हैं सब आपको 1-5 किलोमेटर के अंदर मिल जाएंगी सारे बड़े-बड़े स्कूल, सब आसपास ही है जैपुरिया यहाँ से 1-5 किलोमेटर पे ही है एक वासरूम आपको यहाँ पर भी मिल जाता है दोस्तों एक बेड़रूम यहाँ पर मिल जाता है आपको तो कुल मिलाके यह 2BHK आपका मकान बना हुआ है यह वासरूम आपका वेस्टन रखा गया है जो इस मकान की कीमत रखी गए दोस्तों वो जादा नहीं रखी गई है यह पीछे का एरिया है मकान की यह अगल वगल की लोकेस्टन दिखी रही है आपको तो मात्र 35 लाग रुपए इसकी कीमत रखी गई है और इस पर आपको 80% तक finance मिल जाएगा आप हमारे दिये वे नंबर पर संपर कर सकते हैं जब भी आपको विजिट करना हो दो मकान है यह वो सामने रोड दिख रही है यही है में रोड तो में रोड के बगल में ही यह मकान है आपका आने जाने में आपको कभी भी असुबदा नहीं होगी दोस्तों यह पूरब फेश का 3VH के मकान है जो कि एक बर्व सांदार लोकेशन संगम विहार कालोनीम बना हुआ है सिंगांण नकर मेक्टरेश रेशन से दूरी मात्र दो किलो मेंटर है और हाइवे छे मात्र एक किलो मेटर अंदर और घंई आबाधी के बीच में बना हुआ है बहुत ही सुन्दर देखी रहे हैं बना हुआ है इसका पूरा वीडियो अगर आपको देखना है तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं बाकी इसका पूरे वीडियो का लिंक भी हम आपको इसक्रिप्स्टन में देदेंगे वहां पर भी जाकर देख सकते हैं तो जाकर जरूर देखें जै भूले नाक की चिंता नहीं किसी बात की